कांग्रेस नेता जमीर खान ने मनाया सादगी भरा बर्थडे, सैकड़ों समर्थकों और कार्यकर्ताओं ने दी शुभकामनाएं। नवी मुंबई कांग्रेस के महासचिव और माइनॉरिटी सेल के उपाध्यक्ष जमीर खान ने आज अपना जन्मदिन बेहद सादगी भरे अंदाज में मनाया। उनके जन्मदिन के अवसर पर आज सैकड़ों समर्थकों, शुभचिंतकों और कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने पुष्पगुच्छ देकर शुभकामनाएं दी। कांग्रेस नेता ने केक काटकर जन्मदिन सेलिब्रेट किया। इस अवसर पर कांग्रेस के युवा नेता शार्दुल कौशिक ने जमीर खान के व्यवहार कुशलता की सराहना करते हुए उन्हें शुभेच्छा दी। वहीं कांग्रेस प्रवक्ता नासिर हुसैन और विनोद पाटिल ने भी उन्हें जन्मदिन की शुभकामना देते हुए जीवन में तरक्की की मंगल कामना प्रदान की।
आज देखिए ज़मीर खान जी जो मेरे मित्र है, मेरे कांग्रेस पार्टी में सहकारी है, आज उनका जन्मदिन है और सिर्फ नवी मुंबई के राजकीय और सामाजिक क्षेत्र में ही नहीं लेकिन व्यापारिक क्षेत्र में भी इनका अच्छा नाम है और अच्छा इनका सभी से संबंध है। तो काफ़ी अच्छा इनका काम है, पक्ष में भी बोलो या समाज में भी बोलो। इनको इनके जन्मदिन पर मैं बहुत शुभेच्छा देता हूँ और आने वाले हर साल इनकी ऐसे ही इनके व्यापार में और इनके राजनीतिक जीवन में भी ऐसी बढ़ोतरी हो, ऐसा मैं इनको आज इनके जन्मदिन पर शुभेच्छा देता हूँ।
तो काफ़ी काफ़ी इनके लिए हार्दिक बधाई देता हूँ। हमारे कर्मठ, जुझारू और कांग्रेस की तरफ से हमेशा लड़ने वालों में से एक, इनकी जन्मदिन अल्लाह इनको हयात दे और ऐसे ही ये बढ़ते रहें, हम लोगों की कामना है।
सहकारी, काँग्रेसचे सहकारी आणि आमचे मित्र जमीरभाई यांचा वाढदिवस होता, त्यासाठी आम्ही इथं जमलो. त्यांचा केक वगैरे कापून त्यांना शुभेच्छा दिल्या. त्यांचा व्यापारी जीवनामध्ये आणि राजकीय क्षेत्रामध्ये अशीच भरभराटी हो अशी आम्ही त्यांना शुभेच्छा देतो.
अपने जन्मदिन पर सैकड़ों लोगों की शुभकामनाएं पाने पर भावुक हुए कांग्रेस नेता जमीर खान ने सभी समर्थकों और कांग्रेस कार्यकर्ताओं के प्रति अपना आभार जताया और इस प्यार एवं आशीर्वाद को बनाए रखने की अपील की।
मैं दिल से car association, Navi Mumbai car dealer association के सारे दोस्त यार, मेरे मित्र, सारे डीलर्स को मैं शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने दिल से मुझे मुबारकबाद जन्मदिन पर दी है। और मेरे कांग्रेस पार्टी को भी मैं शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने भी मुझे जन्मदिन का शुभकामनाएं दी है। और साथ ही साथ में अपने पालक मंत्री दिग्गज नेता थाना के एकनाथ शिंदे साहब, उनका भी आज जन्मदिन है। मैं उनको भी दिल से दुआ देता हूं और शुभेच्छा देता हूं। इसी के साथ में जितने भी मेरे चाहने वाले हैं, दोस्त यार है, मेरे भाई है, मेरी अम्मी है, मेरी सारी फैमिली और सारे दोस्त यार, जितने भी लोगों ने मुझे इस जन्मदिन के मौके पर जो मुझे विश किया है, मुझे दुआ दी है, मैं उन सब का शुक्रिया अदा करता हूं और तहे दिल से मैं उनको धन्यवाद भी देता हूं। उम्मीद करता हूं कि आगे भी उनका प्यार ऐसे ही मिलता रहे।
Bureau report, TV1 India.
Latest update और खबरों के लिए TV1 India को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।